असलाम अलेकूल फ्रेंड कैसे आप लोग भाई वोग की आप दो बच्छन होगे यह फैब्रिक जो मैंने आप लोगों को दुखाई थी इसकी जैकेट बनेगी और यह कंफर्म हो गया यह साड़ी बनेगी यह साटन फैब्रिक है मारून कलर का यह साड़े छे मीटर फैब्रि बनती है तो यह साड़े छे मीटर फैब्रिक है यह साड़े चैकेट यह मैंने में कटिन वे जब करूंगे तक भाऊ होंगे तो इसमें मैंने ब्लाउस का हम लिए हैं और जाना-वला निकाल लिया है और यह साड़े में निकाल लिए पिंकर लिया है, ऐसे, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे, ये, ये मैंने प्लीट बना लिया है, ये बात में प्रैस होएगा, आइरन होगा, तो, और ये, ये, इन गरने के, ये भी मैंने बना लिया, ये, इधर का कपड़ा जो है, ये पल्ले का है, जो इधर का जुपना होगा, ये, इधर का कपड़ा है, जो इसमें अभी प्लीट पड़ेगी, डॉड, तो, वह मैं आप लोग को दिखाती ओ, कि डॉड, कि ये, इतने में लगला, यह साड़ी थोड़ा लंबी है यह 43 है और हमें तयार यह 42 चाहिए तो इसमें बेल्ट लगनी है अभी उकर यहां पर एक या डेड़ी इसकी तो उस वज़ा से यह बहुत लंबी हो जाएगी साड़ी तो इसकी लेंथ भी हमें उपर से निखाने पर हम यह लेट डालने के बार प्लीट के बार फिर हम इंग इसको सीधे-जीधे काटके भाल दें वह इसी होता है मुझे लगता है वह इसी होता है तो अभी मैं आप लोग को इससे स्टिच करना बताती हूं और यह मैंने साइट में हेमिंग कर ली है मेशीन से फूरा साइट में सिलाई कर लिया है तो अब बनाने में और कोई बात नहीं आप लोगों को बताने के लिए बनात पो चलता है बहुत मेहन लगती है वीडियों बनाने में यह साटन का फैबरी का तो और यह मैंने छे इंच एक सिकन में लगा जीए यह मैंने छे इंच मैंने निशान नहीं लगा है कि मुझे तो आइडिया है तो यह आप छे इंच गहरा कर सकते हैं अभी एक चुपर से निखलेगा तो पांच इंच आ जाएगा और इससे ऐसे खोल करके हमें ऐसे डॉट डालनी है करीब यह दो इंच की डॉट है दो इंच गहरी और छे इंच लम्डी जारे इंच लम्डी यह मैंने एक डॉट देती हैं आप दूसरी देते हैं एले व्लीन की बटी की ब से बिटेते हैं यह दोए छोगा क्स देते हैं यह भे गो घ्ले आप लोगों कोगा मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप प्लीज इसको आगे शेयर करिए करें करें लाइक करें सब्सक्राइब करें कि यह मेरी तीसरी प्लेट हो गई और यह तीन प्लेट हो गई है अब मैं चौर्थी गाल में जा रही हुआ एक जाओ प्लेट में तो आप स्ट्पािव लाओार मेरी न एक माच्छी राओ भी उसकेब खिर एंगा रिजय निएजए पाट में पाट, यद्दी जोर रिए पाट में रिए से जोर पाट मैं रिएमी रिए खाटीप। पर इखलाश में बहुत पत्री सी इसे प्लीप देगी इसे पत्री लग देगी इसे बहुत हैं जिनकी लीप होती है उसमें डॉट थोड़ी गहरी पड़ती है जैसे तो धाइच गहरी होनी चाहिए और अगर फट्री नियां तो फूश्य में लेड़ इंच की एक इंच की भी डेड़ इंच की चल जाती है अगर अगर यह की है तो तीन इंच की गहरी प्राइच की चल जाती है यह मैंने छेप लीट देदी हैं और यह छेप लीट होने के बाद और यह की बगाद स्व प्रेशमा जात दाओर स्थि में बादे प्न 거지 की चाह की उतावन्स ऱून की छेपिसे स्वागं यह लीट हम एंव स स सिर लादी हम अगर यह की सहि Points दयाता यह चेज़िसे सव पे गवं यह मेरा प्लेट हो गया है साड़ी का और एक डोट दोट तीन डोट यह प्रेस हो जाएगा तो बिल्कुल फिनिश हो जाएगा पता नहीं चलेगा यह यह ऐसे छेप इधर मैंने इतना कप्ला छोड़ दिया तो यह ऐसे यह ऐसे राउंड हो की कमर में ऐसे इस फिक हो जाएगा तो इतना हो यह इससे जादा हो कोई शू नहीं क्योंकि इतना बड़ा हुआ कप्ड़ा है तो यह अंदर खुक लगता है चोटा बड़ा करने के लिए कमर के हिसाब से आप उसको फिक्स कर सकते हो तो यह तैयार हो गया अब ही मैं आप लोगों को साड़ी की लेंद कम करना बताते हूं जैसे साड़ी लगी है उनको जिर्फ 42 चाहिए और इसकी लेंद की कपड़े की लेंद 43 है तो इसको मैंने लेंद बनाने के बाद में कपड़े रिखा लोगे अट इखाते हैं आप लोगे कि अबया है पढ़े है हो से इस इस अब करके दोछी अब फिसल है अब जादी बनाने में बहुत प्रप्रोंव को यह है देखें आप मेरे पास पीन भी खता में ने पीन ख़गाड़की का लेटे हैं बन्फविने, से कमा तो हुआ सबूद यदा कपड़ी तीद घदर हो घया है इसको पहले कर लेते हैं कि इसमें आनेे छे प्लेट बनाया है आपने आपार्डिंग बना सकते हैं 6-7 वैसे पाच बनती है छे भी बना सकते हैं साथ भी बना सकते हैं मैंने अपनी भी ऐसी साड़ी बनाई तो मैं किसी बिनाथ लोगो उसको दिखाऊंगी सेम है तो गैट का जैकेट है वो क्रेप की साड़ी है और नेट की जैकेट है तो वही किसी दिन आपनों झोड़ी करी है बहुत प्यारी साड़ी बनी है की बदे बहुत पसंद है और मुझे मैं पहन दो लोगो उसे एडिटी वेयर बना ली थी तो ये हमारा लेटर पर इसे स्कोप शेल चला देंगे ताकि जो प्लीट है वो इधर भना हो एक बाप प्लीट चला देंगे ताकि मैंने पिल लगाया हुआ तो ये पिल लगाया हुआ है तो ये निकल जा रहा था इसलिए मैंने मशीन से कर दिया अब ये मुझे आसानी होगा को को समझाने में और दिखाने में भी अब मुझे यहां से डेलिंचे करें कपड़ा लेंग कम करना तो मुझे डेलिंचे ऐसे लगा करें ये मेरा फ्याप्रिक होगे इसलिए मैंने डेलिंचे निशान लगा लिया हुआ है अब ये मैंने डेलिंचे लिए अधर से तो रशी चलाती आउंगी क्योंकि ये प्लेट बनी होगा अधर मैं ऐसे काट दूँगी तो ये कप्राप आप जाएगा अधर साड़ी छोटी बढ़ी हो जाएगी तो मैं ये एकवे लिट के निशान लगाँगी आइए इस एक अधर एक प्लेट नहीं है यह प्रेस होने के बाद बनता है पर मैंने बना दिया है तो आपको चांस नहीं है इसी कल दे रही है पार में प्रेस कर दिया है कर दिया है कर दोस्या फेंदर... ऑगल जर प्रेस करेंदर यह प्लेट के पास हमारे मशीन आगए तो अब इसको सही करें नहीं सुछते हैं में इसका प्लेट है क्यों थोड़ा देखने करें हो लाई वटम करें हो कि मम रखने करें हो कि प्रेश करने के बाद कि इसकी कट्विन कैसे करने है यह मैंने हैं इसको मसीन चला लिए गया हूं तो अभी मैं आप लोगों को दिखाते हूं इसको प्रैस करने के बाद